Hello and welcome to examclick. तो जैसा कि आपको पता होगा, इस सीरीज़ में हम चला रहे हैं प्लेटफॉर्म कोचिंग का रुकमणी पब्लिकेशन का टेस्ट सीरीज़ जो bihar si का है, उसका हम टेस्ट सीरीज़ का सॉल्यूशन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो ये है हमारा पार्ट 2, मतलब टेस्ट 2 है, टेस्ट 2 का पार्ट बी है। हमने टेस्ट 1 पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, टेस्ट 2 का भी 1 से 50 नंबर तक क्वेश्चन का डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का लिंक आपको Description में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हमारा टेस्ट 2 क्वेश्चन नंबर 51 से 100। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन दबा दें और वीडियो को कर दीजिए फटाफट लाइक। अगर आप लोग का अच्छा रिस्पॉन्स आता रहेगा तो ये वीडियो हम कंटिन्यू बनाते रहेंगे, तो आपका सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। तो क्वेश्चन नंबर 51 में देखते हैं हम ये कथन कारण दिया हुआ है। तो कथन कारण में कथन दे रखा है, भारतीय संविधान मूलतः संघात्मक स्वरूप का है, और कारण दे रखा है अनुच्छेद 352 में राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफलता की दशा के प्रावधान है। तो हमारा ऑप्शन दे रखा है ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। बी है कि आर और ए दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सी ऑप्शन है हमारा ए सही है परंतु आर गलत है, और डी ऑप्शन है हमारा ए गलत है परंतु आर सही है। तो चलिए 2-3 सेकंड आपको एक्स्ट्रा मिलता है सोचने के लिए, और मन में ही आप सोच के रखिए कौन सा ऑप्शन होगा, फिर हम बताते हैं। ठीक है, तो चलिए इसका ऑप्शन आपको पता होगा ए सी होगा, है ना, ए सही है परंतु आर गलत है। ठीक है, इसका कुछ पॉइंट जो दे रखा है वो भी हम लोग डिस्कस करते चलते हैं। तो भारतीय संविधान की सामान्य विशेषता संघात्मक स्वरूप है। आपको पता होगा भारतीय संविधान की विशिष्ट विशेषता एकात्मक स्वरूप है, और भारतीय संविधान के शरीर संघात्मक है लेकिन आत्मा एकात्मक है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 1 में भारत को राज्यों का सहयोग कहा गया है, राज्यों का सहयोग इन सेंस राज्यों का संघ। ओके, संघीय ढांचा भारतीय संविधान में कनाडा से लिया गया है। राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफलता पर अनुच्छेद 356 का प्रयोग किया जाता है। जब देश के अंदर सशस्त्र विद्रोह हो या विदेशी आक्रमण हो तो राष्ट्रपति अनुच्छेद 356 का प्रयोग कर सकते हैं। इसलिए क्या है कि ए तो सही है परंतु आर क्या है गलत है, है ना, ये कोई और रीजन है बट इसके लिए परफेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन हमारा हो गया सी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 52 देखते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? ऑप्शन है हमारे पास डॉक्टर बिमल जालान को, बी है हमारे पास doctor Manmohan Singh, C PV Narasimha Rao या डी पी चिदम्बरम। ठीक है, तो सोच लिए होंगे अभी तक आप लोगों ने भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है, तो ये कौन होंगे हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह। ठीक है, तो इसके बारे में कुछ पॉइंट देख लेते हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह IMF के निर्देशक और RBI के गवर्नर पद पर भी रह चुके हैं, आपको पता होगा। 1991 ईस्वी में मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री बनाया गया था। 24 जुलाई 1991 को वित्त मंत्री द्वारा उदारीकरण की घोषणा किया गया था, मनमोहन सिंह द्वारा किया गया था। ठीक है, आपको पता होगा।
इसे आर्थिक सुधार भी कहा जाता है। इसे LPG भी कहते हैं। इस आर्थिक सुधार को राव मनमोहन मॉडल भी कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर 53। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? आपको बताना है हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, 1950-51 में या 1966-67 ईस्वी में या फिर 70 से 71 में या फिर 74 से 75 में। ठीक है, चलिए तो आप लोग सोच लिए होंगे भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी, तो 66-67 में हुई थी, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए देख लेते हैं इसका भी अगर कुछ पॉइंट देख लेते हैं, एक दो पॉइंट। भारत में 65-66 में अभूतपूर्व अकाल सूखा पड़ा था। भारत में मैक्सिको से गेहूं का लाकर प्रयोग किया गया। हरित क्रांति का जन्म स्थल पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय है। पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय उत्तराखंड में है। हरित क्रांति से सर्वाधिक लाभ गेहूं के उत्पादन में हुआ। द्वितीय हरित क्रांति का उद्देश्य प्रथम हरित क्रांति की असंतुलन करना था। ठीक है, चलिए अभी और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 54। तो क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं। तो इसमें क्या है, नीति आयोग की संरचना में संबंधित सत्य कथनों पर विचार करें। इसमें दो पॉइंट दे रखा है, आपको बताना है दोनों में सही क्या है, एक है, दो है या फिर सिर्फ एक है या दो है या कोई नहीं। ठीक है, तो बताना आपको। पहला पॉइंट है, गवर्निंग काउंसिल के सदस्य सभी मुख्यमंत्री केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यपाल होते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट है, नीति आयोग के पदेन सदस्य 7 केंद्रीय मंत्री होते हैं। तो आपको बताना है इसमें कौन सा सही है, एक, दो, केवल एक, केवल दो, ना तो एक ना ही दो। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक। ठीक है, चलिए तो इसका कुछ पॉइंट देख लेते हैं। नीति आयोग में 4 पदेन मंत्री सदस्य होते हैं। नीति आयोग का अध्यक्ष पदेन कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 को किया गया था। नीति आयोग के उपाध्यक्ष अभी कौन है? तो इसको आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना होगा। ठीक है, नीति आयोग के अभी <coughs> उपाध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री होते हैं, आपको बताना है कि इसका उपाध्यक्ष कौन है अभी। ठीक है, वो कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट बढ़ने से पहले अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट के किसी भी एग्जाम की, तो आप हमारे चैनल पे, आप हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं www.examclick.in पे। यहाँ पे आपको सभी एग्जाम का एक एक फ्री डेमो मिलेगा, डेमो टेस्ट। यहाँ पे पास फीचर है, अगर एक बार आप पास परचेज करते हैं तो सारा एग्जाम आपके लिए फ्री हो जाता है। अगर आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो ऑफकोर्स आप बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे होंगे, तो बिहार पुलिस का भी सेट आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगा। आपको SSC का, JE, CGL, CHSL, MTS, CPO, steno सभी मिल जाएगा, ग्रुप डी का मिल जाएगा, NTPC मिल जाएगा, बिहार पुलिस और जितने भी अपकमिंग एग्जाम है सारा मिल जाएगा। ओके, और इसमें आपको लगभग 200 प्लस टेस्ट मिल जाएंगे। अगर आप अभी परचेज करना चाहते हैं तो Coupon Code यूज कर सकते हैं examclick20, इसमें आपको 20% ऑफ मिल जाएगा। 20% ऑफ मिलने के बाद आपको एक साल का प्राइस पड़ जाएगा 240 रुपया, 6 महीना का 160 रुपया पड़ जाएगा और एक मंथ का 80 रुपया। अगर एक बार आप पर पासेज ले लेते हैं तो सारा एग्जाम आपको फ्री हो जाएगा और आने वाले जितने एग्जाम है सारा फ्री हो जाएगा एक साल तक के लिए। ठीक है, ये है हमारा वेबसाइट। और ये अगर आप इसका PDF चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट पर जाइए और सबसे नीचे आपको PDF के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। यहाँ पे टेलीग्राम का लोगो बना रहेगा, उस पर क्लिक करते ही आप हमारे चैनल पे पहुँच जाएंगे, वहाँ पे आपको इसका PDF भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 55, तो क्वेश्चन नंबर 55 में है हमारा प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के अंतर्गत कौन सी योजनाएं हैं। तो इसका हमें 3 पॉइंट दे रखा है, इसमें बताना है कौन सी योजनाएं हैं इसका, ठीक है। तो इसमें पहला ऑप्शन है, पॉइंट है हमारा कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, दूसरा है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, तीसरा है अटल पेंशन योजना। तो आपको ऑप्शन है दे रखा है कि इसमें कौन सा होगा, 1 2 3, 2 और 3, 1 और 3 या 1 2, ठीक है। तो आपको बताना प्रधानमंत्री जन सुरक्षा योजना के अंतर्गत कौन कौन सी योजनाएं हैं, तो ये तीनों योजनाएं आती है। तो क्या हो जाएगा आंसर, 1 हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना बढ़ावा देना है, ठीक है। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना बढ़ावा देना है, किसको बढ़ावा देना है, निजीकरण नीति को, वैश्वीकरण नीति को, उदारीकरण नीति को या उपयुक्त में सभी को, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, आप लोगों ने आंसर सोच लिया होगा। तो इसका क्या हो जाएगा, उपयुक्त में से सभी नीतियों को। क्या है, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना मतलब कि निजीकरण को भी बढ़ावा देना होता है, वैश्वीकरण को भी, उदारीकरण को भी। इसका कुछ पॉइंट देख लेते हैं। तो पॉइंट इसका कुछ इस तरह के, निजीकरण का क्या अर्थ होता है कि सार्वजनिक उपक्रमों का प्रबंध एवं नियंत्रण किसके निजी हाथों में चला जाता है। वैश्वीकरण का अर्थ होता है वस्तु एवं सेवाओं का अबाध रूप से आवाजाही हो जाता है, है ना, अवैध रूप से। और उदारीकरण का अर्थ होता है कि सरकारी नियमों को कम करना और सरल बनाना होता है, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 57, भारतीय रुपया पूर्णतः परिवर्तनीय है। और 3 पॉइंट दे रखा है आपको, है ना, इसमें कौन सा सही है आपको बताना होगा, ध्यान से तीनों सुनिए। पहला पॉइंट है भुगतान शेष के पूंजी लेखा के संबंध में, दूसरा पॉइंट है स्वर्ण में, तीसरा पॉइंट है भुगतान शेष के चालू लेखा के संबंध में, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है कौन सा सही है, 1 और 2, 2 और 3, केवल 3 या 1 और 2, 1 2 3, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा आप, चलिए आप लोग आंसर सोच लिए होंगे। तो क्या हो जाएगा, भारतीय रुपया पूर्णतः परिवर्तनीय है भुगतान शेष के चालू लेखा के संबंध में, है ना। तो इसका क्या हो जाएगा, केवल 3। चलिए इसका कुछ पॉइंट देख लेते हैं। तो RBI द्वारा 19 अगस्त 1994 को रुपया को चालू खाते में पूर्ण रूप से परिवर्तनीय घोषित कर दिया गया। RBI के पूर्व डिप्टी गवर्नर SS Tarapore की अध्यक्षता में 2006 में समिति गठित किया गया था, जो रुपये की पूंजी को पूर्ण परिवर्तनीयता से संबंध था, ठीक है। चलिए अभी नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 51 में आपको मिलान करना है सिचु 1 से सिचु 2 को। तो देखिए सामने आपके पास क्वेश्चन है, ठीक है। तो 2 सेकंड देते हैं, आप सोचिए 2-4 सेकंड, फिर हम मिलान करते हैं। चलिए ठीक है, तो अब मिलान करते हैं हम लोग। तो देखिए क्या है, विद्युत चुंबक। तो विद्युत चुंबक क्या हो जाएगा, वैज्ञानिक इसका इस सिद्धांत को किसने किया होता है, फैराडे ने, हाँ। और बी देखते हैं अनुवांशिकता का सिद्धांत। तो अनुवांशिकता का सिद्धांत पता होगा आपको, मेंडल हो जाएगा। जड़त्व का नियम तो आपको पता होगा, जड़त्व का नियम न्यूटन हो जाएगा, हाँ, जड़त्व का नियम न्यूटन हो गया। और फिर प्राकृतिक वर्णवाद का नियम क्या हो जाएगा, तो बचा क्या कौन सा है, डार्विन हो गया, डार्विन। तो इसका क्या हो जाएगा, अब देखिए तो 2 3 4 1 हो गया बी, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 59 पे चलते हैं। तो 59 में प्राकृतिक रबर बहुलक है ना, प्राकृतिक रबर बहुलक है, मतलब पॉलीमर है किसका, एथिलीन का है, आइसोप्रीन का है, एसिटिलीन का है या हेक्सेन का है। चलिए तो आप लोगों ने सोच लिया होगा, पर आपको पता भी होगा ये क्वेश्चन, प्राकृतिक रबर बहुलक किसका है, आइसोप्रीन का है। तो देख लेते हैं इसका कुछ पॉइंट। जब एक ही यौगिक के दो अथवा अधिक अणु आपस में संयोग करके एक बड़ा अणु बनाते हैं तब इस अभिक्रिया को बहुलीकरण कहा जाता है। प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण स्टार्च एवं सेल्यूलोज है। प्राकृतिक रबर थर्मोप्लास्टिक है। प्राकृतिक रबर को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने की क्रिया वल्कीकरण कहलाता है। प्राकृतिक रबर को कठोर बनाने के लिए हम क्या मिलाते हैं, उसमें कार्बन मिलाते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 60 देखते हैं। जब कठोर जल पूर्णतः बाष्पीकृत हो जाता है तो पात्र में सफ़ेद ठोस बचा रह जाता है। यह निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? 4 पॉइंट दे रखा है जिसमें कि आपको बताना है, इन चारों में 3 पॉइंट दे रखा है, इन तीनों में से कौन कौन सा होगा। ठीक है, तो पॉइंट पहला है हमारे पास कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड। ठीक है, तो ऑप्शन है हमारे पास 1 और 2, 1 और 3, केवल 3, ये सभी। तो चलिए अब आप लोगों ने सोच लिया होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, सभी हो जाएगा। ठीक है, जल एक सार्वजनिक विलायक है, पता होगा। कठोर जल कपड़े धोने या बॉयलर्स में नहीं किया जाता है। अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए सोडियम कार्बोनेट, कैलगन अथवा जिओलाइट मिलाकर मृदु जल बनाया जाता है। कैलगन सोडियम हेक्सोमेटाफॉस्फेट का फॉर्मूला क्या होगा, NO2, NO4, NO2, Na2 suffix Na4 suffix PO3 का 6 है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं। कैप्सूल का आवरण बना होता है, आपको पता होगा। हाँ, तो ऑप्शन है आपके पास प्रोटीन का, अंडे के छिलके का, सेल्यूलोज का, स्टार्च का। चलिए अब तक तो आप सोच लिए होंगे, तो किसका होता है, कैप्सूल का आवरण स्टार्च का बना होता है। स्टार्च क्या है, एक प्राकृतिक बहुलक है। कोर्क सुबेरिन नामक रासायनिक पदार्थ से बनती है, है ना। बोतलों में लगाया जाने वाला कॉर्क क्यूरकस सुबर क्या है नामक पौधे से प्राप्त किया जाता है। कोशिका भित्ति सेल्यूलोज का बना होता है। प्रोटीन में अवश्य नाइट्रोजन पाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 62, वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण होता है कैथोड पर, एनोड पर, कैथोड और एनोड दोनों पर या किसी पर भी नहीं होता है। तो आपको 62 का बताना क्या हो जाएगा, वैद्युत अपघटन में ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीडेशन होता है किस पे होता है, तो एनोड पे हो जाता है, आपको पता होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। एथिलीन अणु की आकृति क्या होती है? एक रैखिक होती है, चतुष्फलकीय होती है, समतल त्रिकोणीय होती है, अष्टफलकीय होती है। तो क्या होती है? आपको पता होगा एथिलीन अणु की समतल त्रिकोणीय होती है। एथिलीन एकमात्र हार्मोन है जो गैसीय रूप में पाया जाता है। एथिलीन हार्मोन फलों को पकाने में मदद करता है। यह मादा पुष्पों की संख्या में वृद्धि करता है। यह पत्तियों, पुष्पों एवं फलों के विगलन को भी प्रेरित करता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 64 पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 64 है हमारा, भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट छोड़ा गया था। छोटा कहाँ से छोड़ा गया था? बेंकानूर से, केप कैनेडी से, फ्रेंच गुआना से या श्रीहरिकोटा से। चलिए तो क्या हो जाएगा? बेंकानूर से छोड़ा गया था। भारत का पहला रिमोट सेंसिंग जो था कब हुआ था? ये 17 मार्च 1988 को बैंकानूर से छोड़ा गया था। इसमें प्रेक्षण यान वोस्तोक था। ठीक है, छोड़ा गया उपग्रह का नाम क्या था? IRS-1A था। भारत का प्रथम उपग्रह भी कॉस्मो परीक्षण के से बेकानूर से ही 19 अप्रैल को 1975 में छोड़ा गया था। ठीक है, चलिए अभी 65 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक वह प्रोग्राम है जो उच्च स्तर पर भाषा को मशीन में बदलता है? तो आपको बताना है कौन है, योजक है या फिर समुचायक है, निर्चित्र है या संकलक है, है ना। इसका इंग्लिश में नाम दे रखा है, लिंकर है, असेंबलर है, इंटरप्रेटर है या फिर कंपाइलर है। तो चलिए आप लोगों ने सोच कर रखा होगा अभी तो क्या हो जाएगा? कंपाइलर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को फटाफट कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन दबा दीजिए। क्वेश्चन नंबर 66, अधिकतम नुकसानदायक प्रदूषक है। तो आपको बताना है इसमें कौन सा, CO2, SO2, SO3, NO2। तो क्या हो जाएगा दोस्तों? अधिकतम नुकसानदायक प्रदूषक कौन हो जाता है? SO2 हो जाता है। सल्फर डाइऑक्साइड का अणु के सूत्र क्या है? SO2 है। हाँ, ज्वालामुखी से निकलने वाली गैसों में मुख्यतः क्या होते हैं? SO2 होता है। यह एक रंगहीन दम घोटने वाली गंधयुक्त हवा से भरी तथा विषैली होती है। ठीक है, अभी देखते हैं रडार का प्रयोग किया जाता है प्रकाश तरंगों द्वारा वस्तुओं का पता लगाने के लिए, ध्वनि तरंगों को परावर्तित करके वस्तुओं का पता लगाने के लिए, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति तथा अवस्थिति ज्ञात करने के लिए, वर्षा वाले बादलों का पीछा करने के लिए। तो रडार का प्रयोग क्या क्या होता है, किया जाता है किसके लिए, आपको पता होगा। तो रेडियो तरंगे द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति तथा अवस्थिति ज्ञात करने के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 68, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मनुष्य में प्रकृति रूप में नहीं होता है? तो कौन सा? तांबा, जस्ता, आयोडीन, सीसा। आपको बताना है 68 का क्या हो जाएगा। तो आपको पता होगा कि तांबा, जस्ता, आयोडीन तो होता है, सीसा नहीं होता है। तो आंसर क्या हो गया? सीसा। सीसा क्या है इसके बारे में कुछ देख लेते हैं। तो सीसा का मुख्य क्या है? गलेना है। सीसा शरीर के लिए हानिकारक है। मनुष्य के लिए सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, फॉस्फेट, लोहा, आयोडीन, मैग्नीशियम, जस्ता, तांबा, कोबाल्ट तत्व मौजूद रहता है। गर्भवती स्त्रियों में प्राय कैल्शियम और आयरन की कमी भी हो जाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 69।
वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है। ऑप्शन है हमारे पास आर्सेनिक 74, कोबाल्ट 60, I-131, sodium 24। ठीक है, तो वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के को पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, क्या हो जाएगा? सोडियम 24, है ना। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। कुछ समस्थानिक कृत्रिम विधि से भी बनाया जाता है, इन्हें रेडियो समस्थानिक कहते हैं। कृत्रिम रूप से निर्मित समस्थानिक रेडियो सक्रिय होते हैं तथा विभिन्न प्रकार के रेडियो सक्रिय किरणें उत्सर्जित करते हैं। ओके, चलिए अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर 70। तो क्वेश्चन नंबर 70 है हमारे पास कुछ इस तरह से, एक प्रोटॉन तथा एक इलेक्ट्रॉन को जिनका वेग एक समान है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र से होकर ले जाया जाता है, इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो चार ऑप्शन है। ऑप्शन है हमारा पहला, प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन पर समान और विपरीत बल होते हैं, इलेक्ट्रॉन की अपेक्षा प्रोटॉन पर अधिक बल होता है, प्रोटॉन की अपेक्षा इलेक्ट्रॉन पर अधिक बल होता है, एक चुंबकीय क्षेत्र में किसी भी गतिमान अवशोषित कण पर कोई बल नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए इसका आपको आंसर करना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन पर समान विपरीत बल होते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को फटाफट कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। क्वेश्चन नंबर 71, नवजात शिशु को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन निम्नलिखित में से किन रोगों से प्रतिरक्षित करने के लिए लगाई जाती है? ऑप्शन है हमारे पास कुकर खांसी, टिटनेस, खसरा। ऑप्शन बी है कुकर खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया। ऑप्शन सी है टिटनेस, डिप्थीरिया और खांसरा। ऑप्शन डी है टिटनेस, डिप्थीरिया और चेचक। ठीक है, चलिए तो सोच लिए होंगे आप लोग इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका हो जाएगा कुकुर खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया, क्या हो जाएगा? बी। चलिए इसका थोड़ा सा पॉइंट देख लेते हैं। काली खांसी रोग हीमोफिलिस पर्टुमिस नामक विषाणु से होता है। डिप्थीरिया रोग का कारण कोरोनीबैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक जीवाणु है। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 72। गहरे समुद्र के गोताखोर निम्न में से एक गैस मिश्रण का उपयोग करते हैं, कौन सा है? हीलियम ऑक्सीजन का मिश्रण, हीलियम नाइट्रोजन का मिश्रण, ऑक्सीजन एसिटिलीन का मिश्रण, ऑक्सीजन हाइड्रोजन का मिश्रण। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? आपको पता होगा हीलियम और ऑक्सीजन के मिश्रण का यूज करते हैं। खाने में विस्फोटों का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? खानों में विस्फोटों का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? जो खान में विस्फोट होते हैं उनका सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? ऑप्शन है हमारे पास हाइड्रोजन ऑक्सीजन का जल मिलना, है ना, या फिर ऑक्सीजन और एसिटिलीन का मिलना, मीथेन का हवा से मिलना, या कार्बन डाइऑक्साइड का एथिल से मिलना। चलिए तो आप लोगों सोच लिए होंगे अभी। तो क्या हो जाएगा? खानों में विस्फोटों का सबसे महत्वपूर्ण कारण होता है कि मीथेन का हवा से मिलना। ठीक है, इसके बारे में कुछ पॉइंट देख लेते हैं। तो डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल कब किए थे? 1867 ईस्वी में किया था। डायनामाइट के द्वारा पहाड़ों खानों में विस्फोट कराया जाता है। मीथेन गैस को मार्श गैस भी कहते हैं। मार्श गैस का अणु क्या होता है? CH4 होता है। बायोगैस का मुख्य भाग मीथेन होते हैं। चलिए देखते हैं आगे 74 नंबर क्वेश्चन। विकास का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? लुई पाश्चर, अरस्तु, ग्रेगर मेंडल, चार्ल्स डार्विन। ठीक है, तो आपको पता होगा विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 75।
जब आंख में धूल चली जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है? कॉर्निया, रक्तपटल, नेत्र शल्य में जो जिसको कि कंजक्टिवा बोलते हैं, और दृढ़पटल। क्यों क्या हो जाएगा? चलिए तो आप लोगों ने सोच लिया होगा। तो कंजक्टिवा होता है जो कि क्या हो जाता है, धूल जाने से उसका अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है। ठीक है, चलिए इसके बारे में थोड़ा सा पॉइंट देख लेते हैं। अब आँख शरीर का महत्वपूर्ण अंग है जो कैमरे की भांति कार्य करती है, ये तो पता ही होगा आपको। आँख से बाहर एक कठोर और अपारदर्शी श्वेत झिल्ली ढकी रहती है जिसे हम क्या कहते हैं, दृढ़ पटल कहते हैं। दृढ़ पटल के सामने वाला भाग कुछ उभरा रहता है जिसे हम कॉर्निया कहते हैं। नेत्रदान में हम क्या दान करते हैं, तो कॉर्निया को ही दान करते हैं। कॉर्निया के पीछे एक रंगीन अपारदर्शी झिल्ली का पर्दा होता है जिसे आइरिस कहते हैं। आइरिस के बीच में एक छेद होता है जिसे आँख की पुतली अथवा नेत्र तारा भी कहते हैं। ठीक है, अभी क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। चलिए आगे बढ़ने से पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। 76 है, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर को संक्रमण के विरुद्ध से संघर्ष करने में सहायता करता है? हार्मोन्स या फिर किण्वक जिसको एंजाइम कहते हैं, श्वेत रुधिर कोशिका और लाल रुधिर कोशिका। ठीक है, तो ये तो बहुत कॉमन है, आपको पता होगा। तो डबल श्वेत रुधिर कोशिका है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, त्वचा का रंग निर्धारित करने वाले वर्णिक मेलेनिन के संबंध में कौन से कथन सत्य हैं? तीनों पॉइंट दे रखे हैं, ये तीनों आपको देखना है। ये क्या है? यह एपिडर्मिस की सबसे गहरी परत में पाया जाता है। यह पराबैंगनी प्रकाश के लिए अपारदर्शक होता है और यह त्वचा की यांत्रिक क्षति एवं जीवाणु के आक्रमण को रोकने में सहायता होता है। तो क्या हमारे पास क्या इनमें सही है? 1 और 2, केवल 2, केवल 3 या सभी हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा, यह पराबैंगनी प्रकाश की अपारदर्शकता होता है, तो केवल 2 हो जाएगा आंसर। चलिए ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78। तो वास्तविक सूर्योदय के थोड़ा पहले दृश्यमान होता है क्या? वायुमंडलीय परिवर्तन, वायुमंडलीय परावर्तन, वायुमंडलीय परिक्षेपण, वायुमंडलीय विवर्तन, वायुमंडलीय अपवर्तन। तो 78 क्या हो जाएगा? आपको पता होगा कि वास्तविक सूर्योदय के थोड़ा पहले जो दृश्यमान जो दिखता है हमें वो किसके कारण से दिखता है? तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण से दिखता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 79, निम्नलिखित संस्थानों पर विचार कीजिए। पहला पॉइंट है, 3 पॉइंट दे रखा है इसमें, तीनों देखते हैं। भौतिक अनुसंधान का प्रयोगशाला, अंतरिक्ष प्रयोग का अनुप्रयोग केंद्र, सॉरी अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र। अभी क्या बताना है, उपयुक्त संस्थानों में से कौन सा अहमदाबाद में स्थित है? इन तीनों में से आपको बताना है कि कौन सा अहमदाबाद में स्थित है। तो ऑप्शन है हमारे पास केवल एक, एक और दो, केवल 3 या 2 और 3।
चलिए, तो क्या हो जाएगा, अहमदाबाद में क्या स्थित है? तो देखते हैं। तो अहमदाबाद में एक तो ये है भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र ये है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, 2 है ना। तो चलिए नेक्स्ट है ये विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, तो आपको पता है ये तो मेरे ख्याल से कर्नाटका में है, बेंगलोर में है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 80। निम्नलिखित में से कौन सा एक संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख अंग नहीं है? ऑप्शन है हमारे पास अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, न्याय परिषद और खाद्य कृषि संगठन, ठीक है। तो सोचिए क्या होगा इसका आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख अंग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? खाद्य एवं कृषि संगठन जो कि है संयुक्त राष्ट्र संघ का अंग नहीं है। चलिए बाकी ये तीनों क्या है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद और न्यास परिषद, ये सभी है। चलिए इसका कुछ पॉइंट दे रखा है इसके बारे में, तो देख लेते हैं। यूएनओ का 6 अंग है, महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, न्याय परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सचिवालय। महासभा विश्व की लघु संसद है। सुरक्षा परिषद में 15 सदस्य होते हैं। FAO की स्थापना 16 अप्रैल 1945 में हुआ था। FAO की मुख्यालय कहाँ है? रोम में है। चलिए देखते हैं question number 81, organisation of Islamic conference OIC का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो आपको बताना है, ऑप्शन है हमारे पास दुबई है या जेद्दा है, इस्लामाबाद है, अंकारा है। तो क्या हो जाएगा, OIC का कहाँ है? जेद्दा है। तो चलिए कुछ और देख लेते हैं इसी से रिलेटेड कुछ संगठन और उसका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो जैसे आपको पता होगा तो नाटो का कहाँ है? ब्रुसेल्स है। OAU का कहाँ है? आदिस अबाबा है। UNEP का कहाँ है? नैरोबी है। OAS का कहाँ? वाशिंगटन DC। EEC का कहाँ? जिनेवा है। ISEA का वियना है। IOC का क्या है? लुसाने है। चलिए ठीक है, अभी देखते हैं क्वेश्चन नंबर 82। तो भारत सदस्य नहीं है, तो इसमें आपको बताना किसका सदस्य नहीं है भारत। तो कॉमनवेल्थ ऑफ नेशनल का, देशों के राष्ट्रीय कुल का, सार्क का, नाम का, NAM है ना संगठन का, या फिर एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन का। तो भारत सदस्य किसका नहीं है? एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन का इसका क्या है, सदस्य नहीं है। चलिए देखते हैं question number 83, glimpses of history पुस्तक के रचयिता कौन है? तो आपको बताना है, ऑप्शन है हमारे पास अब्दुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, एल गोपालन, या डी है ऑप्शन हमारे पास एस राधाकृष्णन। तो क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू है ना। ग्लिम्पसेज ऑफ हिस्ट्री का राइटर कौन है? जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो और कुछ देख लेते हैं इनके बारे में। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक का भी कौन लिखे हैं? जवाहरलाल नेहरू ही लिखे हैं। एस राधाकृष्णन ने फिलोसफी ऑफ इंडिया एवं हिंदू रिव्यू पुस्तक लिखी थी। अब्दुल कलाम आज़ाद ने 1913 में अल हिलाल पत्र का संपादन किया था।
ठीक है, चलिए देखते हैं 84। इसरो का पूर्ण रूप आपको बताना होगा। ये तो चलिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो हर किसी को पता है। ठीक है, आप ऑप्शन देख लीजिए, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है आपको कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं। विश्व खाद्य दिवस वर्ल्ड फूड डे प्रतिवर्ष किस तारीख को मनाया जाता है, है ना? तो वर्ल्ड फूड डे कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर, 16 नवंबर, 16 दिसंबर या इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? वर्ल्ड फूड डे हमारा 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। और अगर हम 16 नवंबर की बात करें तो 16 नवंबर को हमारा मनाया जाता है सहनशीलता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और 16 अक्टूबर को विश्व एलर्जी जागरूकता दिवस भी मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 86। भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक का हॉकी खेलों में भाग किस वर्ष लिया था? 1924 पेरिस ओलंपिक में, 1912 स्कॉटलैंड ओलंपिक में, 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक में, 1952 हेलसिंकी ओलंपिक में। ठीक है, तो ये आपको बताना है कौन सा होगा, आपको पता चल गया होगा। तो क्या हो जाएगा? 1928 में एम्स्टर्डम, है ना, ओलंपिक में। चलिए क्वेश्चन नंबर 87, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार केवल साहित्य से संबंधित है? तो पुलित्जर है, मैग्सेसे, भारत रत्न, ज्ञानपीठ। क्या हो जाएगा इसका आंसर? आपको पता चल गया होगा। तो ये केवल साहित्य की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा? ज्ञानपीठ हो जाएगा, है ना। ज्ञानपीठ पुरस्कार कब? 1965 ईस्वी से दिया जाता है। और पुलित्जर अवार्ड 1970 ईस्वी से पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। भारत रत्न 1954 से दिया जाता है। भारत रत्न किसी भी क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। और मैग्सेसे पुरस्कार 1958 ईस्वी से दिया जाता है। यह पुरस्कार सरकारी सेवा, जन सेवा, पत्रकारिता, साहित्य, संचार, अंतर्राष्ट्रीय समझ के क्षेत्र में दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं। नोबेल पुरस्कार का आरंभ कब हुआ है? आपको बताना, ऑप्शन है हमारे पास 1900, 1901, 1986, 1905। तो क्या हो जाएगा? नोबेल पुरस्कार का कब से हुआ है? 1901 से हुआ है, आपको पता होगा। ठीक है, तो इसके बारे में कुछ देख लेते हैं, एक पॉइंट है। तो नोबेल पुरस्कार 1901 से साहित्य, शांति, रसायन, भौतिक, चिकित्सा विज्ञान में उत्कृष्टता योगदान देने हेतु दिया गया। 1969 ईस्वी में नोबेल अवार्ड में अर्थशास्त्र भी जोड़ दिया गया था। ठीक है, और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडिया का फर्स्ट नोबेल विनर कौन थे, है ना, ये आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो चलिए, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन दबा दीजिए। क्वेश्चन नंबर 89, भारत में सूफी संप्रदाय का संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शन है हमारे पास ए ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काफी को, शेख निजामुद्दीन औलिया, शेख नसीरुद्दीन महमूद, या डी है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो क्या हो जाएगा? भारत में सूफी संप्रदाय का संस्थापक किसे माना जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को। क्वेश्चन नंबर 90, विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप माजुली भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन है हमारे पास पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, असम। तो आपको पता होगा। तो ये क्या हो जाएगा? माजुली द्वीप किस पे है? असम पे है। और कौन सी नदी पे है? तो ब्रह्मपुत्रा नदी पर है। ठीक है, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर 91, भारत में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना है आपको बताना है। ऑप्शन है हमारे पास 31.16%, 17.5%, 8.6% या 16.5%। ठीक है, तो आपको बताना है कौन सा होगा। चलिए, शहरी जनसंख्या हमारा कितना 31.16% है। ठीक है, तो इसका कुछ पॉइंट देख लेते हैं। भारत में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत तो पता चली गया आपको 31.16 है। जनगणना 2011 के अनुसार शहरी आबादी इतना ही है हमारा। भारत का आबादी का भारत क्या है, विश्व की आबादी का लगभग 17% है। भारत का साक्षरता 2011 के अनुसार 74.04% है। भारत का सबसे बड़ी शहर आबादी किसमें है? मुंबई में है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 92, इनमें से कौन परमाणु रिएक्टर है? तो आपको बताना है इन चारों में से परमाणु रिएक्टर कौन सा है। कैगा है, कुडनकुलम है, तारापुर है, या इनमें से सभी है। तो आपको पता है कि तारापुर भी है, कुडनकुलम भी है और कैगा भी है। तो क्या हो जाएगा? Option D. Question number 93 देखते हैं, कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब उसका भार क्या होता है? ऑप्शन है हमारे पास गरीबों एवं अमीरों पर समान रूप से पड़े और अमीरों की तुलना में गरीबों पर बहुत कम पड़े, अमीरों की तुलना में गरीब पर बहुत अधिक पड़े, सरकार पर बोझ पड़े। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा आंसर हमारे पास? तो क्या हो जाएगा? अमीरों की तुलना में गरीबों पर अधिक पड़ता है, है ना। कर को प्रतिगामी तब कहा जाता है जब अमीरों की तुलना में गरीब पर बहुत अधिक पड़ जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं। बिहार में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो पटना विश्वविद्यालय, मगध विश्वविद्यालय, तिलका मांझी विश्वविद्यालय, जयप्रकाश विश्वविद्यालय। ठीक है, तो चलिए, तो सबसे पहले कब हुई थी? पटना विश्वविद्यालय हुआ था, है ना। अभी तो एक दो साल पहले आपने सुना होगा कि उसका 100 वर्ष भी पूरा हो गया है। तो ये कब इसका स्थापना हुई थी? तो 1917 में ही हुई थी, है ना। तो 2017 में इसका 100 ईयर पूरा हो चुका है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 95, बिहार राज्य के औद्योगिक वित्त सहायता हेतु कौन वित्तीय संस्था है? विश्व बैंक, बिहार राज्य वित्त निगम, नाबार्ड या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो क्या हो जाएगा? बिहार का वित्त राज्य, बिहार राज्य वित्त निगम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 96 देखते हैं। बिहार ने किनकी जन्म दिवस को शिक्षा दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया? तो जयप्रकाश नारायण, श्री कृष्ण सिंह, मौलाना अब्दुल कलाम आजाद एवं APJ Abdul Kalam. तो शिक्षा दिवस किसके आपको पता होगा। तो क्या हो जाएगा?
शिक्षा दिवस तो मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद है ना, इनके जन्म दिवस को लेकर बिहार में क्या है, शिक्षा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और ये कौन थे? अब मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद कौन थे? तो ये भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद 1990 से 1995 तक कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे थे। ठीक है, 97 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पटना में स्थित राजभवन मुख्य सचिवालय तथा उच्च न्यायालय की इमारतों किस शैली से प्रभावित है? हिंद इस्लामी शैली से, डच शैली से, गौथिक शैली से या यूरोपियन पुनर्जागरण काल शैली से। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? पटना की स्थित राजभवन मुख्य सचिवालय तथा उच्च न्यायालय किससे है प्रभावित? तो यूरोपियन पुनर्जागरण काल शैली से है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 98 देखते हैं। तो ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र किसमें पाया जाता है? विष्णु से या वरुण से, इंद्र से या अग्नि से? ठीक है, तो क्या हो जाता है? ऋग्वेद में सर्वाधिक इंद्र से पाया जाता है, पता होगा आपको। तो अगर हम देखते हैं तो श्लोक ऋग्वेद में कौन से देवता का कितना है, तो देखते हैं तो इंद्र का कितना टोटल है 250 है, अग्नि का 200 है, सोम का 114 है, वरुण का 30 है। निम्नलिखित में से कौन ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं करता है? तो कौन? ओजोन है ना, O3 या मीथेन CH4 या सल्फर डाइऑक्साइड SO2 या कार्बन डाइऑक्साइड CO2। तो क्या हो जाएगा? ग्रीन हाउस प्रभाव में योगदान नहीं करता, तो क्या हो जाएगा? 99 का C हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक है, चलिए ग्लोबल 500 पुरस्कार दिए जाते हैं पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए, मादक पदार्थों के विरुद्ध अभियान के लिए, जनसंख्या नियंत्रण के लिए, आतंकवाद के विरुद्ध अभियान के लिए। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? ग्लोबल 500 पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए दिया जाता है। चलिए, तो हमारा 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, टेस्ट 2 कंप्लीट हो गया। अभी नेक्स्ट जो होगा टेस्ट 3 होगा। तो अगर आपने पहले का पार्ट नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट का लिंक आपको Description में मिल जाएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए। और अगर आप ऑनलाइन टेस्ट परचेज करना चाहते हैं या फिर फ्री डेमो देना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करिए, जो कि आपको लिंक Description में मिल जाएगा। Coupon Code आप यूज कर सकते हैं examclick20 है ना, आपको सारा जितना भी एग्जाम है सारा फ्री हो जाएगा। और बिहार पुलिस का भी उस पर अवेलेबल है। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.